गरीबी में कादर खान ने जोपड़ी में बिताय दिन फिर ऐसे किया 45 साल तक बलेवुड पर राज हिंदी सिने मार्जगत में अपनी कॉमेडी से लोगों के दिलों को जीतने वाले कादर खान अब हमारे बीच नहीं रहे कादर खान के दिमाग में काम करना बंद कर दिया था और उनकी हालत काफी दिन से काफी गंभीर बनी हुई थी कादर खान फिल्मों का ऐसा ही रा रहे जिनकी अदाकारी के लिस्ट काफी लंबी है कादर खान ने नकेवल फिल्मों में एक्टिंग की बलकी कई अभिनेताओं के लिए डायलॉग भी लिखे तो चलिए आज आज आपको कादर खान की जिंदगी के कुछ अंसुने किस्से के बारे में बताते हैं कादर खान ने पिता अब्दुल रहमान खान कंधार के थे तो मा इकबाल बेगर पिल्शिन की रहने वाली थी कादर खान के जन्म से पहले उनका परिवार काबुल में रहता था लेकिन तीन बड़े भाईयों की मौत के बाद कादर खान के माता पिता घबरा कर उन्हें लेकर मुंबई आ गए कादर खान का बच्पन काफी गरीबी में रहा, यहां तक कि वे है जोपड़ी में भी रहे उन्हें एक साओ रुपे का नोट दिया था, कुछ साल तक तो कादर खान ने इस नोट को अपने बास रखा लेकिन बाद में गरीबी की वज़ए से खर्च कर दिया, फिल्मों में एक्टिंग के आलावा कादर खान लेखक भी थे, उनका मानना है कि अच्छा लेखक बनने क के लिए जिन्दगी में बहुत दुख से गुजरना जरूरी है, कादर खान ने साल 1973 में पहली फिल्म डाग में नजर आये थे, इस फिल्म में कादर खान वकील की भूमे कामे थे, कहा दाता है कि कादर खान के कॉलेज ड्रामा में किये गए काम सिर्द दिलीब कुमार इतने इंप्रेस हुए थे कि उन्होंने कादर खान को दो फिल्मों सगीना और बैराग के लिए साइन कर लिया था, कादर खान ने करीब 300 फिल्मों में काम किया, इसके साथ ही करीब हिंदी और उर्दू में 250 फिल्मों के डायलॉग भी लिखे, यहां तक कि राजेश खना और मुम कादर खान एक कॉमेडी शो लेकर आये थे जिसका नाम हसना मत था, इस सीरियल में कादर खान के अलावा शगुपिता अली, अंजू महेंद्रू और हिमानी शिवपुरी भी थी, अमिता बच्चन की कई फिल्मों के अलावा कादर खान ने हिमत वाला, कुली नमबर वन, मैं खिलाडी तू अनाडी, खून भरी मांग, कर्मा, सरप्रोश और दर्मवीर जैसी कई सुपर हिट फिल्म में शामिल है